Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे एक Heavy Engineering Stocks की। जब Heavy इंजीनियरिंग से मतलब होता है तो मतलब बड़े-बड़े कंटेनर्स, बड़े-बड़े बॉयलर्स, इस तरीके की चीजें, यानी कि Heavy इंजीनियरिंग वाला काम करना। तो चलिए डिटेल में समझते हैं स्टॉक को, साथ में इसकी प्राइस साइकिल को समझेंगे, बेस लाइन पे एक और स्टॉक का एग्जांपल लेंगे तो बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा इस स्टॉक के माध्यम से। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूंगा, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पर क्लिक करके। सीधे स्टॉक की तरफ चलते हैं। देखिए ISGEC Heavy Engineering Limited stock का नाम देख लीजिए एक बार फिर से, और उम्मीद करता हूं कि हाँ आपको स्टॉक का नाम जरूर यहाँ पे दिख रहा होगा। बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि स्टॉक का नाम नहीं दिखता, तो इसलिए ये डिटेल में ISGEC Heavy Engineering Limited stock का प्राइस मात्र 515, 4000 करोड़ के आसपास का मार्केट कैपिटलाइजेशन। और ये स्टॉक रडार में क्यों आया उसको डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। रेवेन्यू ग्रोथ है स्टॉक में, और ये देखिए प्रॉफिटेबिलिटी हमेशा की तरह पॉजिटिविटी। तो चलिए ये स्टॉक को समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले मंथली चार्ट पे इस स्टॉक में एक बहुत ही बेहतरीन रैली आई और वो रैली को आप देख सकते हो और समझ सकते हो। ये रैली ये स्टॉक को 250 के लेवल से, देखिए 250, 200, 250 का लेवल है, और कहाँ लेके गई 875 के लेवल तक, यानी कि ये लिक्विडिटी एरिया। हमेशा देखना ऑल टाइम हाई ये टारगेट एरियाज होते हैं, यहाँ पे अपने आप को ट्रैप मत कर लेना कभी भी, क्योंकि ये मूविंग एवरेज से हमेशा जितनी दूरी यहाँ पे होगी रिस्क उतना ज्यादा होगा। ये हमेशा मान के चलना, समझ के चलना। और ये उम्मीद करता हूं कि यही पॉइंट आपको बहुत सारे, बहुत सारी जगहों से दूर रखेगा एंट्री पे, क्योंकि दूरी आपको देखने को मिलेगी और दूरी सही जाए ना। अब धीरे-धीरे करके स्टॉक में करेक्शन आता है और ये करेक्शन देखिए 880, 850 के लेवल से ये स्टॉक वापस आता है 450 के लेवल पे। अब आपको कह रहे तो क्या बढ़िया करेक्शन है, क्या हेल्दी करेक्शन है। देख रहे हो इस पार्ट को, रैली, करेक्शन और गायब वॉल्यूम के साथ ये करेक्शन आपको देखने को मिलता है। अब ये स्टॉक, ये मंथली चार्ट है, इसके मंथली चार्ट का एग्जांपल लेंगे, एक और स्टॉक को उससे साथ समझने की कोशिश करेंगे, और वो स्टॉक कोई और नहीं है, वो है अभी रिसेंटली भागा हुआ जिंदल सॉ। अब देखिए ये स्टॉक को देखिए और फिर आप समझने की कोशिश करो। ये भी मंथली चार्ट है जिंदल सॉ का, और यहाँ पे जब इस तरीके की रैली आपको देखने को मिली थी और बिल्कुल ये इन्हीं लेवल तक का जो है लेवल हाई तक गया और ये करेक्शन आया। और अगर आप इसको भी देखोगे तो 50 के लेवल से ये स्टॉक राइज होके 150 के लेवल तक गया और उसके बाद करेक्शन आता है हेल्दी वाला 50% अगर आप देखोगे इस, इस प्राइस के 50% के अराउंड तक ये करेक्शन आता है। और फिर इस पोर्शन को समझने की कोशिश करेंगे, दोनों का सिमिलर काइंड ऑफ बेस का सिचुएशन आपको देखने को मिल रहा है। अब मैं आपको वीकली चार्ट के ऊपर लेके जाता हूं ताकि आप रिलेट कर पाओ चीजों को और समझ पाओ। अब ये देखिए, ये जिंदल सॉ का एग्जाम्पल मैंने आपके लिए सामने इसीलिए रखा क्योंकि जब आप इसकी करेक्शन को समझोगे, बिल्कुल बेस लाइन करेक्शन को समझोगे, एक लोअर लो लोअर हाई की सीरीज चली बिल्कुल, और यहाँ आके स्पीड जो है वो बदल गई, बिल्कुल स्पीड खत्म हो गई और फिर एक बेस का फॉर्मेशन आपको देखने को मिला और यहाँ पे ट्रेंड बदल गया। और आपका जो एग्जिस्टिंग में ये नहीं कहूँगा कि बहुत आसमान पे हाई, ये टारगेट जोन इजीली आपका अचीव हो गया, यानी कि 90 के लेवल से 150 का लेवल तक का टारगेट आसानी से अचीव हो गया। अब आपको कह रहे तो बढ़िया है, 50% से ऊपर का टारगेट कितनी आसानी से अचीव हो गया, देख रहे हो। लेकिन इसका जो इंपॉर्टेंट है कि जो लोअर लो लोअर हाई की सीरीज बहुत ही तेजी से नीचे गिर रही थी, बढ़िया देखिए प्राइस में फॉल था, वो यहाँ पे रुकता है और फिर बेस बनता है और फिर वापसी आपको देखने को मिलती है। यही चीज अगर आप देखोगे यहाँ पे इस स्टॉक के अंदर जिसकी हम बात कर रहे हैं, अब वीकली चार्ट पे इसको समझने की कोशिश करते हैं, वही सिचुएशन लेके जरा देखिए। अभी ये जो लेवल देख रहे हो और आप फिर रिलेट कर पाओगे इसको, ये इसका हमारे पास वीकली चार्ट जिसके बारे में हम बात कर रहे थे और वीकली चार्ट के ऊपर चलते हैं तो ये वीकली चार्ट है और अब आप रिलेट कर पाओगे। फॉल आया, लोअर लो लोअर हाई की सीरीज चलती रही और अब फॉल का स्पीड इंटेंसिटी कम हुआ और आप देख सकते हो अब आप ये फॉल का इंटेंसिटी कम हो रहा है और एक बेस फॉर्मेशन की तरफ ये जा रहा है। और आने वाले टाइम पे उम्मीद करेंगे कि जैसे जैसे ये बेस फॉर्मेशन यहाँ पे चीज़ें पार हो और आपको एक, क्योंकि ये बेस देखिए 200 SMA पे बेस बन रहा है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि भाई बड़े टाइम फ्रेम पे 200 SMA का बेस बनना और छोटे टाइम फ्रेम पे 200 SMA की साइकिल स्टार्ट होना, यानी कि ये वाला लेवल। और अगर आप टारगेट देखोगे भाई ये 500 के लेवल से, ये देखिए, और उसके बाद तो जिंदल सौ मैंने इसीलिए आपके सामने एग्जाम्पल रखा है ताकि आप उसका बेस लाइन लेके समझ पाओ। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट लर्निंग है। और ये देखिए ये Momentum Box, ये Momentum Box है अपना, देखिए देख रहे हो इस पार्ट को, बहुत इंपॉर्टेंट। तो इसको देखेंगे साथ में, इसके साथ वीकली के, के साथ देखिए कॉम्बिनेशन समझेंगे डेली का। तो इतना इंपॉर्टेंट ये चीज़ है, अगर आप इसको रिलेट कर पाओ और समझ पाओ तो देखिए यहाँ पे जैसी बेस बना, वापसी हुई, वापसी हुई 200 SMA का बेस बन रहा है, 200 SMA की साइकिल पॉजिटिव वाली स्टार्ट हो रही है। बस ये पॉजिटिव साइकिल इन्हीं साइकिल्स के ऊपर देखिए बीरिश साइकिल, पॉजिटिव साइकिल। अब इसी चीज को अब रिलेट करोगे आई, आ, ये देखिए ISGC के साथ देखोगे अब आप तो आपको देखने को मिलेगा। इसको दोनों, दोनों चार्ट्स को एक साथ लेके चल, चलते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। देखिए बिल्कुल उसी तरीके का सिचुएशन, बेस बन रहा है 200 SMA के इर्द गिर्द, बेस के साथ साथ ये पॉजिटिव साइकिल की भी स्टार्टिंग नहीं हुई है, तो उम्मीद करेंगे जल्द ही इसकी स्टार्टिंग हो, तब तक ये ब्रेकआउट के बाद जो कंसोलिडेशन होगा वो देखने को मिलेगा। तो ये स्टॉक आने वाले कुछ महीनों में, कुछ हफ्तों के लिए तैयारी कर रहा है और ये हैवी इंजीनियरिंग का स्टॉक है, तो इसको देखेंगे, रडार पे रखने की, समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन हमने इसीलिए आपको बड़े टाइम फ्रेम से धीरे धीरे छोटे टाइम फ्रेम पे और बेस लाइन पे किसका चार्ट लिया, जिंदल सौ का चार्ट लिया। अगर इसी स्टॉक को आप देखो तो पिछली साइकिल, जो पिछली बुलिश साइकिल थी, कितनी खतरनाक थी। पिछली बुलिश साइकिल की स्टार्टिंग होती है 270 के लेवल से और एंडिंग होती है ऑलमोस्ट मैं कहूँगा 600 के लेवल पे। देख रहे हो इस पार्ट को, ये 600 के लेवल पे एंडिंग होती है और 270 से स्टार्टिंग होती है, यानी कि साइकिल साइकिल में ही डबल। अगर आप ओवरऑल देखोगे तो ये 880 तक गया है, लेकिन डबल। उसके बाद बेरिश साइकिल स्टार्ट हुई और ये देखिए यहाँ पे प्राइस ऊपर जरूर गया, लेकिन बुलिश साइकिल कभी भी स्टार्ट अभी तक हुई नहीं है। फर्स्ट टाइम यहाँ पे उम्मीद करेंगे अब बुलिश साइकिल के स्टार्ट होने का, या फिर थोड़ा टाइम ये बेस बना सकता है, इसी तरीके का सिचुएशन कंसोलिडेशन दे सकता है, उसके बाद थोड़ा टाइम बाद बेस पॉजिटिव साइकिल यहाँ पे स्टार्ट हो सकती है। तो ये जो साइकिल अभी स्टार्ट हुई नहीं है, लेकिन होने की एक प्रोबेबिलिटी की तरफ चल रहा है, एक एक बेस की तरफ चल रहा है। तो इसका हमने जो बेस लाइन लिया वो क्या लिया, जिंदल सॉ को। अब जिंदल सॉ को अगर आप फिर से देखो, इसके चार्ट को देखो, आपको यार वाह क्या बेस लिया। और उसके बाद देखिए रैली पे रैली, और अगर आप परसेंटेज वाइज देख लो इसी साइकिल के हिसाब से, इस साइकिल के हिसाब से 90 से लेके आज तक ओवरऑल देखोगे तो पैसा डबल मैं कहूँगा, 90 से ऑलमोस्ट 180 के लेवल तक ये जाता है। लेकिन द साइकिल के अंडरस्टैंडिंग को अगर आप देखोगे आपको यार ये कैसे ये बेस 200 SMA पर बनाता है वीकली चार्ट पे, और किस तरीके से डेली पे वो साइकिल बदलती है और पॉजिटिव साइकिल आती है और आपके पास एक लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी होती है। 90 के हिसाब से अगर आप डीप स्टॉप लॉस की बात करो तो सत्तर, सत्तर, सेवेंटी फाइव है ऑलमोस्ट फिफ्टीन पॉइंट का जो है रिस्क आपके सामने। और अगर मैं फर्स्ट इजी टारगेट की बात करूं तो 150 के अराउंड क्या वन, वन फिफ्टी पे ये भी देखिए 15 पॉइंट का रिस्क और 60 पॉइंट का आपको गेन। मैं ये नहीं कहूँगा कि 180 का, ये जो ये लेवल है वन फोर्टी एट, वन फिफ्टी के अराउंड का, तो आप क्लियरली अंडरस्टैंड कर सकते हो छोटी छोटी चीज़ें साइकिल लेवल की। और फिलहाल यही कहूँगा कि प्रैक्टिस करते रहिए, प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है। साइकिल को समझिए और प्राइस एक्शन सीरीज में ये सारी चीज़ें आपके लिए रेडी है, बस आपको Join Button पर क्लिक करना है और प्रैक्टिस करते रहिए। रिस्क मैनेजमेंट के बारे में अवेयरनेस भी स्प्रेड करते रहें और वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और अगर आप इन वीडियोज़ के माध्यम से कुछ सीखे तो कमेंट्स के थ्रू बताते रहें। Thank you, thank you for watching the video.